IPL 2021 के बयालीसवें मैच में मुंबई इंडियंस ने किंग्स इलेवन पंजाब को छह विकेट से हरा दिया। मुंबई ने दूसरे फ़ेज़ में अपनी पहली जीत दर्ज की। मुंबई के जीत के हीरो Hardik Pandya रहे, जिन्होंने 30 गेंदों में नाबाद 40 रन बनाए। पोलार्ड ने भी सात गेंदों में नाबाद 15 रनों की पारी खेली। डिकॉक ने भी 27 रनों की पारी खेली। इससे पहले पंजाब ने बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर में 6 विकेट पर 135 रन बनाए। पंजाब का टॉप ऑर्डर मुंबई के आगे बिखर गया। मनदीप सिंह 15 रन बनाकर आउट हुए। क्रिस गेल महज एक रन बना पाए। के राहुल भी 21 रन बनाकर आउट हो गए। निकोलस पूरन भी सिर्फ़ दो रन ही बना सके। पंजाब के लिए सबसे ज़्यादा उनतीस गेंदों में बयालीस रन एडन मार्करम ने बनाए। दीपक हुड्डा ने 28 रनों की पारी खेली। बरार ने भी 14 रन बनाए। मुंबई के लिए नाथन कुल्टर नाइल ने चार ओवर में सिर्फ़ 19 रन दिए। हालाँकि उन्हें कोई विकेट नहीं मिला। कायरन पोलार्ड ने आठ रन देकर दो विकेट लिए। जसप्रीत बुमराह ने भी दो विकेट लिए। कुणाल पांड्या और राहुल चहर को एक एक विकेट मिला। दरअसल आपको बता दें, आज दिन का दूसरा मुकाबला मुंबई इंडियंस और पंजाब किंग्स के बीच खेला गया। दरअसल मैच की शुरुआत मुंबई के टॉस जीतकर गेंदबाजी के साथ हुई। पंजाब ने पहले खेलते हुए 127 पर 6 का स्कोर बनाया था। चौथे ओवर में लेग स्पिनर रवि बिश्नोई ने लगातार दो गेंदों पर रोहित शर्मा और सूर्य कुमार यादव को शून्य पर आउट कर पंजाब को बड़ी कामयाबी दिलाई। रवि के पास हैट्रिक बनाने का शानदार मौका था, हालाँकि वो ऐसा करने से चूक गए। मुंबई का तीसरा विकेट क्विंटन डिकॉक के रूप में गिरा। उनको मोहम्मद शमी ने बोल्ड कर मैदान से बाहर का रास्ता दिखाया। आउट होने से पहले डिकॉक ने टी ट्वेंटी क्रिकेट में अपने सात हज़ार रन भी पूरे किए। ये उपलब्धि हासिल करने वाले एबी डिविलियर्स, कॉलिन इंग्राम और डेविड मिलर के बाद साउथ अफ्रीका के चौथे खिलाड़ी बने। पंजाब को चौथी कामयाबी नाथन एलिस ने सौरभ तिवारी को आउट कर दिलाई। पंजाब के खिलाफ भी सूर्य कुमार यादव का बल्ला खामोश नज़र आया। सूर्य को रवि बिश्नोई ने पहली ही गेंद पर क्लीन बोल्ड कर ड्रेसिंग रूम का रास्ता दिखाया। पिछले चार पारियों में उनके बल्ले से सिर्फ़ 16 रन देखने को मिले। सूर्य कुमार यादव की फॉर्म ने मुंबई इंडियंस के साथ साथ टीम इंडिया के लिए भी टेंशन बढ़ा दी है। आईपीएल के तुरंत बाद ही इन्हीं मैदानों पर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी खेला जाना है और ऐसे में इस टूर्नामेंट से पहले सूर्य का फॉर्म में आना बहुत ज़रूरी है। खैर, आज के मैच को लेकर आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ।